स्वागत है आपका Abhi classes डाउट्स में। और आपका प्रश्न है कि पादप में प्रकाशानुवर्तन किस प्रकार होता है। आइए इस सवाल का जवाब लिखते हैं। सबसे पहले तो समझ लीजिए यह एक बड़ा प्रश्न का जवाब है और यह प्रश्न आपको परीक्षा में तीन नंबर या चार नंबर दिला सकता है। तो यह तीन नंबर में पूछा जा सकता है या तो चार नंबर में, आपको इतना ही जवाब लिखना है। आइए इस सवाल का जवाब पढ़ते हैं। लिखेंगे कि पादप के प्रारोह तंत्र के द्वारा प्रकाश स्रोत की दिशा की ओर गति करना प्रकाशानुवर्तन कहलाता है। प्रारोह तंत्र का प्रकाश के प्रति धनात्मक अनुवर्तन होता है। तो ये हो गया प्रकाशानुवर्तन का परिभाषा। अब ये किस प्रकार होता है आइए समझते हैं। यदि किसी पादप को गमले में लगा देते हैं और इसे किसी अंधेरे कमरे में रख दें जिसमें प्रकाश की खिड़की या दरवाजे की ओर भीतर आता है, यानी कि कमरे के अंदर है और प्रकाश सिर्फ खिड़की या दरवाजा से आ रहा है, तो कुछ दिनों के बाद प्रारोह का अग्रभाग यानी आगे वाला भाग खुद ही स्वयं ही उसी दिशा में मुड़ जाता है जिस तरफ से प्रकाश कमरे में प्रवेश करता है। ऐसा इसलिए होता है कि प्रारोह शीर्ष केवल उसी दिशा में स्रावित होते होने वाले अधिक ऑक्सीन के प्रभाव को नष्ट कर न, नष्ट हो जाता है, जबकि विपरीत दिशा की तरफ हार्मोन उपस्थित रहता है। इस कारण प्रारोह प्रकाश की दिशा में मुड़ता है। तो यहाँ पर कौन सा हार्मोन काम कर रहा है? ऑक्सीन हार्मोन काम कर रहा है, जिसके चलते यह प्रकाश की ओर गति करता है। तो ये हो गया आपके सवाल का जवाब। ऐसे और सवालों के जवाब के लिए चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और अगर आप class 10 में हैं और साइंस का क्वेश्चन आंसर अगर आप ढूंढ रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में चैप्टर बाय चैप्टर प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आप वीडियो को देखिए, कॉपी में लिखिए और परीक्षा की बेहतर तैयारी कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।